नमस्कार दोस्तों, आप सुन रहे हैं रेडियो ज़िंदगी 90.8 एफएम देहरादून का अपना रेडियो स्टेशन। मैं हूँ आकृति और कैंपस ज़िंदगी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कैंपस ज़िंदगी में एक खास गेस्ट होते हैं हमारे साथ, एक ऐसे युवा जो बेबाक हैं, बेफिक्र हैं, लेकिन अपने दिल की सुनना जानते हैं। और द्वारका प्रसाद महेश्वरी जी की कुछ पंक्तियाँ मुझे जरूर याद आ रही हैं। इतने ऊँचे उठो कि जितना, इतने ऊँचे उठो कि जितना उठा गगन है। देखो इस सारी दुनिया को इस दृष्टि से, सिंचित करो धरा समता की भाव वृष्टि से। जाति देश की, धर्म वेश की, काले गोरे राग द्वेष की, ज्वालाओं से जलते जग में इतने शीतल बहो कि जितना मलय पवन है। वाकई में हमारे आज के गेस्ट जो आज हमारे साथ जुड़ने वाले हैं, एक युवा, एक यूथ, वाकई में उनमें आसमान जैसा ठहराव तो है, लेकिन पवन की तरह चंचल भी जरूर है, शीतल भी है, लेकिन जरूर दिल की भी सुनते हैं। हमारे साथ आज होने वाले हैं एज गेस्ट मौजूद Gaurav Dhiman, जो कि पंडित श्री सुचित नारंग जी से संगीत सीख रहे हैं। उत्तराखंड सुर रत्न के अवार्डी Gaurav Dhiman, साथ ही में एक्स फैक्टर जैसे शो में भी आप और हम उन्हें देख चुके हैं। बड़े बड़े स्टार्स जैसे सोनू निगम, दिलेर मेहंदी, ऋचा शर्मा, यूफोरिया जैसे बैंड्स के साथ परफॉर्म भी कर चुके हैं। साथ ही में फकीरा रिसेंटली उनकी एल्बम भी लॉन्च हुई है और सपने हैं और आगे बढ़ने के। तो प्लीज welcome Gaurav Dhiman. Gaurav, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे प्रोग्राम में। और दोस्तों, आप सभी जान ही चुके हैं कि गौरव देहरादून के भाई उभरते हुए एक गायक हैं, न सिर्फ देहरादून के बल्कि हमारे देहरादून के, हमारे हिंदुस्तान के उभरते हुए गायक हैं। तो गौरव, सबसे पहली चीज़ जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि म्यूजिक क्यों? सी, आप यंग हो और आजकल यंगस्टर्स जो है बहुत सारे प्रोफेशंस उनके लिए होते हैं, तो म्यूजिक में अगर आप जाना चाहते हो तो it is equivalent to struggle करना। कई साल आपको अपनी लाइफ के स्ट्रगल को देने होंगे। तो म्यूजिक क्यों और ये स्ट्रगल का जो रास्ता है आपने क्यों चुना Gaurav?
Thank you so much Aakriti. सबसे पहले तो आपने मुझे बुलाया, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और जहाँ तक सवाल है म्यूज़िक क्यों चुनने का, uh, मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। मैंने जब अपना ट्वेल्थ किया तो ट्वेल्थ के बाद मैंने डिप्लोमा किया कंप्यूटर्स एप्लीकेशन में, और उसके बाद मैं आईआईटी रुड़की में एज एन इंजीनियर रहा। लेकिन बचपन से ही मेरा जो इंटरेस्ट था वो म्यूज़िक में था। तो करते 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 म्यूज़िक करते रहा और मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे म्यूज़िक ही करना है। और अभी मैं म्यूज़िक कर रहा हूँ, फुल टाइम म्यूज़िक करता हूँ पिछले पाँच छः साल से। तो जितना खुश मैं तब था आईआईटी रुड़की में, उससे कहीं ज़्यादा खुश मैं अब हूँ। तो मुझे ये लगता है कि जो इंसान का दिल कहे वो ही उसको करना चाहिए। स्ट्रगल तो सब जगह है, इंजीनियर्स भी कितने सारे हैं, सिंगर्स भी ऑब्वियसली बहुत सारे हैं, लेकिन जो दिल को अच्छा लगे वो करे तो शायद हम लोग बेहतर कर सकते हैं।
तो भाई आज हम बात कर रहे हैं Gaurav Dhiman से। ये आईआईटी रुड़की से सीधे मतलब यहाँ पर आए हैं देहरादून में संगीत सीखने के लिए, संगीत में अपना नाम बनाने के लिए। गौरव, जैसे आपने कहा कि स्ट्रगल वाकई में हर चीज़ में है, लेकिन आपको नहीं लगता ये कितना टफ डिसीजन था? Because आपने बताया कि आईआईटी रुड़की में थे आप, कितना वक्त आपने बिताया वहाँ पर?
आईआईटी रुड़की में मैंने तकरीबन दो साल जॉब किया।
ओके, दो साल जॉब किया आपने। तो गौरव, मतलब was it difficult? I mean आप आईआईटी रुड़की हम इतना नाम जानते हैं, आईआईटी का हम इतना नाम जानते हैं, और आईआईटी रुड़की में जॉब करना that means there is something, और उसके बाद म्यूजिक में आ जाना, तो ये कितना मुश्किल था डिसीजन आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए?
Uh, बिल्कुल आकृति, बहुत टफ डिसीजन था मेरा। इनफैक्ट स्टार्टिंग में मेरी फैमिली ने भी थोड़ा सा ऑब्जेक्शन किया था मेरे डिसीजन पे। वो भी चाहते थे कि मैं उधर रहूं तो अच्छे से सेटल हुआ जा सकता था। तो लेकिन मेरा दिल चाहता था कि मैं म्यूज़िक करूँ, तो मैंने कुछ भी नहीं सोचा, ना अपने फैमिली के बारे में ना अपने करियर के बारे में, मैं सीधा आ गया और गुरुजी के पास मैंने सीखना शुरू किया।
क्या बात है, आज हमारे साथ है बेबाक बेफिक्र Gaurav Dhiman, जो सिर्फ अपने दिल की सुनते हैं और न सिर्फ अपने दिल की सुनते हैं बल्कि अपने दिल की सुनना और मानना भी जानते हैं। और वाकई में दोस्तों ये बहुत बड़ी हिम्मत चाहिए होती है, क्योंकि आपका दिल कई बार आपको बहुत कुछ करने के लिए कहता है, बहुत सारे ऐसे रस्तों पर चलने के लिए कहता है जिन पर चल पाना वाकई में मुश्किल होता है।
मुझे ये भी लगता है कि अब मेरे जो पेरेंट्स हैं, मेरी फैमिली है, मेरे इस डिसीजन से बहुत ज़्यादा खुश है, क्योंकि बहुत बार मैंने फैमिली के सामने परफॉर्म भी किया है कॉन्सर्ट्स में, तो वो लोग देखते हैं जब कि स्टेज पे जब ऑनर किया जाता है तो वो लोग बहुत खुश होते हैं।
क्या बात है, तुमने भाई बात की गौरव स्टेज पर गाने की, परफॉर्म करने की, तो ऑब्वियसली हम अभी भी तुमसे कहने वाले हैं कि आप हमें कुछ सुनाओ गौरव। भाई हमारे दोस्त भी सुनना चाहते हैं, जिनसे अभी हम बात कर रहे हैं गौरव से, उन्हें सुनना चाहते हैं, तो आप कुछ सुनाना चाहोगे गौरव हमें?
आ, बिल्कुल आकृति, मैं कोशिश करता हूँ।
कहते हैं खुदा ने इस जहां में सभी के लिए किसी ना किसी को है बनाया हर किसी के लिए। तेरा मिलना है उस रब का इशारा, मानो मुझको बनाया तेरे जैसे ही किसी के लिए। कहते हैं खुदा ने इस जहाँ में सभी के लिए किसी ना किसी को है बनाया हर किसी के लिए। तेरा मिलना है उस रब का इशारा, मानो मुझको बनाया तेरे जैसे ही किसी के लिए। कुछ तो है तुझसे राबता, कुछ तो है तुझसे राबता, कैसे हम जाने हमें क्या पता, कुछ तो है तुझसे राबता।
वाह गौरव, वाह भाई, वाकई में बहुत बहुत मतलब एकदम एक अलग ही एम्बियंस हो गया, एक अलग ही वातावरण हो गया फिलहाल स्टूडियो में। दोस्तों प्रोग्राम चल रहा है कैंपस ज़िंदगी और आज कैंपस ज़िंदगी में हूँ मैं आपके साथ आपकी अपनी आकृति, और आज कैंपस ज़िंदगी में हम बात कर रहे हैं Gaurav Dhiman से, प्रोफेशन से एक सिंगर, म्यूजिक टीचर भी आप कह सकते हैं और साथ ही में एक स्टूडेंट भी। तो भाई बिल्कुल मैं बता दूँ हमारे सुनने वालों को कि गौरव अभी एट प्रेजेंट पंडित श्री सुचित नारंग जी से सीख रहे हैं गायन। तो कितने वक्त से गौरव आप सीख रहे हैं और क्या आप सीख रहे हैं?
आकृति, मुझे सर से सीखते हुए तकरीबन पाँच साल हो गए हैं और शुरुआत जो कि होनी चाहिए वो वॉइस कल्चर से हुई। वॉइस कल्चर में मुझे सर ने सिखाया आवाज़ को बनाना, सुर को ठीक जगह पे लगाना। एक तो होता है सुर लगाना, दूसरा होता है उसको उसकी जगह पे लगाना।
जी। एग्जैक्टली।
तो वो मुझे सर ने सिखाया। तो ये सारे प्रोसेस में बहुत सारा टाइम गया, तो आवाज़ थोड़ी मैच्योरिटी की तरफ आई। इस चीज़ में लगभग दो साल का समय मुझे लगा। उसके बाद सर ने मुझे थोड़ा क्लासिकल की तरफ डालना शुरू किया, तो मैं इंडियन क्लासिकल और वॉइस कल्चर दोनों चीज़ें साथ में कर रहा हूँ।
क्या बात है गौरव। और इनफैक्ट मैं ये सोच रही हूँ कि इतना पेशेंस होना बहुत ज़रूरी है। जैसे आपने कहा कि लगभग दो साल लग गए आपको आवाज़ को मैच्योर बनाने में, राइट? आवाज़ को सही सुर पे लगाने में लगभग आपको दो साल लग गए। उसमें इतना पेशेंस रखना और उसके बाद आपने जैसे बताया दो तीन साल और आपको लगे क्लासिकल सीखने में, थोड़ा बहुत क्लासिकल, और फिर उसी क्लासिकल को अच्छे से जो आप प्लेबैक सिंगिंग है उसको उसको वहाँ पर इम्प्लीमेंट करना। तो इतना पेशेंस इतनी कम एज में कैसे गौरव, और कितना मुश्किल है ये पेशेंस रखना खुद पर कि नहीं ठीक है अभी होगा अभी होगा, और इतना वक्त लग गया एक प्रोसेस में आपको।
एग्जैक्टली। पेशेंस क्यों है ये तो मैं एग्जैक्टली नहीं कह सकता, लेकिन शायद बचपन से मेरा नेचर इसी तरह का रहा। मैं जो भी करता था बड़े मज़े से एंजॉय करके और आराम से, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरा कोर्स एक साल में हो या दो साल में, मुझे एंजॉय करना आता था। फिर बचपन में मम्मी थोड़ा मार पीट के योगा भी कराती थी। हाँ, तो योगा करते करते शायद वो चीज़ मेरी डेवलप हो गई, पेशेंस और शांति। तो वो सब करते करते शायद हो गया।
क्या बात है because youngsters में शांति और पेशेंस और यंगस्टर्स ये तीनों चीज़ें साथ में कभी नहीं बैठ सकती।
हाँ शायद।
दोस्तों प्रोग्राम चल रहा है कैंपस ज़िंदगी मैं हूँ आकृति और आज हम बात कर रहे हैं Gaurav Dhiman से। गौरव जैसे आपने कहा कि आप पंडित श्री सुचित नारंग जी से सीख रहे हो मुझे लगता है आप किसी भी प्रोफेशन में हो वो गायन है या फिर कोई और प्रोफेशन है आपको अपनी गुरु के समक्ष समर्पित होना बहुत ज़रूरी है, विश्वास करना ज़रूरी है। इनफैक्ट आप अगर किसी इलाज के लिए भी जाते हो, अगर हम एज पेशेंट अगर हम किसी डॉक्टर के पास भी जाते हैं तो उन पर विश्वास करना बहुत ज़रूरी है कि हाँ ये इंसान, ये डॉक्टर मेरी बीमारी ठीक कर दे। या फिर अगर आप किसी टीचर के पास जा रहे हैं तो वहाँ पर विश्वास करना ज़रूरी है कि ये टीचर हाँ मुझे सब कुछ सिखा देगा। तो वो विश्वास कितना है आपको अपने गुरु पर या फिर कितना ज़रूरी है उस विश्वास का होना एज अ स्टूडेंट?
अ, सब लोग अलग अलग तरह से चलते हैं, अपनी चीज़ों को सोचते हैं, अपने अ, मतलब ज़िंदगी को जीने का ढंग अलग होता है। ऐसा था आकृति कि जब मैं रुड़की में रहा करता था, जो मेरा होम टाउन है, तो वहाँ पर भी काफ़ी सारे कॉन्सर्ट्स, उससे पहले मैं एक्स फैक्टर में आ चुका था टीवी पे, तो थोड़ा थोड़ा नाम होने लग गया था। फिर यूफोरिया बैंड के साथ मैंने परफॉर्म किया एक कंपटीशन जीत के, और तो काफ़ी लोग मुझे जानने लग गए थे और बहुत सारे कॉन्सर्ट्स मैं देने लग गया था। लेकिन मेरी सिंगिंग बहुत कच्ची थी उन दिनों, क्योंकि तब तक मैंने सर से सीखना शुरू नहीं किया था। तो जब मैं सर के पास आया तो सर ने गाना सुनने के बाद बोला कि गौरव आप बहुत अच्छा गाते हो, लेकिन सुर से कोसों दूर हो। तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे सच बात पहली बार किसी ने बताई। तो तभी मैंने डिसाइड कर लिया कि जैसा सर बोलेंगे मैं वैसा करता जाऊंगा। सर ने मुझे लगभग एक साल तक बिल्कुल गाने के लिए मना किया। मैंने घर में रियाज तक नहीं किया एक साल तक।
एक साल ओके, मतलब कई बार होता है ना कि टीचर्स कहते हैं कि गाओ, लेकिन आपके गुरुजी ने कहा कि एक साल तक मत गाओ, ऐसा क्यों?
गाओ, <laughs> एग्जैक्टली। मेरे बहुत सारे कॉन्सर्ट्स होते थे क्योंकि बहुत सारे कॉन्टैक्ट्स बन गए थे, तो मुझे सारे कॉन्सर्ट छोड़ने पड़े। सर ने बोला, एक बार बोला था सर ने कि आप नहीं गाओगे कुछ दिन जब तक मैं नहीं बोलूँगा। मैंने सबको मना कर दिया कि मैं कहीं परफॉर्म नहीं करूँगा। और सर वॉइस कल्चर कराते रहे, सा लगवाते रहे, <laughs> धीरे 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 एक साल बाद सर ने खुद ही बोला अब थोड़ा ये रियाज करो। फिर धीरे धीरे करते करते दो तीन साल बाद वो वाला फेज़ आ गया कि मैं कॉन्सर्ट्स और वो सारी चीज़ों में वापस आ गया। तो ऑब्वियसली सिंगिंग तो आप सुन के ही बता पाओगे, मैं खुद से तो क्या ही कह सकता हूँ। लेकिन मुझे ये लगता है कि अगर मैं सीखना चाहता हूँ या कोई भी अगर सीखना चाहता है तो अपने गुरु के ऊपर विश्वास होना बहुत ज़रूरी है।
वाकई में। आ, साथ ही में गौरव, जैसा कि हमारे दोस्त भी जानते हैं, हमने अपने दोस्तों को बताया कि आप इससे पहले एक्स फैक्टर में भी आप आ, आ चुके हैं, हम आपको टीवी पे देख चुके हैं। तो एक्स फैक्टर का जो पूरा एक्सपीरियंस था, मुझे लगता है गौरव आपका कोई भी एक्सपीरियंस है, it doesn't matter कि आप जीते हो या नहीं जीते या फिर कहाँ तक पहुँचे, it's all about experiences. तो वहाँ से एक्स फैक्टर से क्या एक्सपीरियंस आपको हुआ और सबसे इम्पोर्टेंटली उस की वजह से, उस एक्सपीरियंस की वजह से आपकी लाइफ में क्या चेंज आया, गौरव में क्या बदलाव आया?
आकृति, मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट शायद वो ही था। उन दिनों मैं आईआईटी में जॉब किया करता था, तो मैंने ऑडिशंस दिए, मेरा एक्स फैक्टर में सिलेक्शन हुआ, मुंबई गया, तो मेरे पापा भी मेरे साथ मुंबई गए थे।
जी।
तो वहाँ पर जजेस थे सोनू निगम, श्रेया घोषाल, संजय लीला भंसाली, तो उन लोगों के सामने परफॉर्म किया।
जी जी।
तो लेकिन सिंगिंग तो मेरी वही थी ना, बचकानी, एकदम बच्चों <laughs> जैसे गाना। तो सोनू निगम ने मुझसे पूछा कि आप गौरव कहाँ सीखते हैं, तो मैंने जब उनको बताया तो उन्होंने मुझे बोला कि गौरव आपको किसी घरानेदार गुरु के पास जाना होगा और प्रॉपर तालीम संगीत की लेनी पड़ेगी, तब आपकी ज़िंदगी में संगीत आ पाएगा। और मैंने उसी दिन डिसाइड किया कि मैं सब छोड़ के संगीत सीखूंगा।
क्या बात है, मतलब एक मतलब जैसे सोनू निगम साहब ने आपसे बोला पूरे टेलीविज़न के सामने और उस चीज़ को आपने बात जो है वो गांठ बांध ली। लेकिन गौरव I must से ये भी बहुत टफ होता है, मतलब आप उस हार को आप नेगेटिवली ले सकते थे कि हाय मैं हार गया या नहीं हो पाया मेरा, अब क्या होगा और आ, मेरा नाम ख़राब हो गया या इस तरह से हो गया, आप काफ़ी नेगेटिव में भी जा सकते थे।
हाँ। हाँ बिल्कुल।
लेकिन
अ, अ, जब मैं टीवी पे गया, मतलब परफॉर्म करने गया, मुझे नहीं पता था टीवी पे आने वाला है कि नहीं, तो मेरे दिमाग में कभी भी ये नहीं था कि मैं ऑडिशन दे रहा हूँ और मेरा सिलेक्शन यहाँ पर होना है। मेरा तो मन में ये था, मैं सोनू निगम को बहुत फॉलो करता था उन दिनों, अभी भी फॉलो करता हूँ, मेरे आइडल हैं वो। तो मेरा सपना ये था कि मैं सोनू निगम के सामने परफॉर्म करूँ या सोनू निगम से मिलूँ और उनसे टिप्स लूँ। तो मेरे दिमाग में कभी भी ये नहीं आया कि मुझे कंपटीशन में जाना है, मुझे बस ये था कि मुझे अच्छे से अच्छा गाना है। और वो राह मुझे सोनू निगम ने दिखाई कि आप ऐसे अच्छा गा सकते हो, अच्छा सीख के। तो मैंने वो डिसीजन करने में देर ही नहीं लगाई।
क्या बात है, पता है गौरव I must say मतलब ये बहुत बहुत कम लोग इतने इतनी किस्मत होती है जिनकी कि जिनको आप आइडियलाइज करते हो सालों से, आप मतलब जन्म से आप जिनको आइडियलाइज कर रहे हैं कि मैं इनकी तरह बनूंगा या इनकी तरह गाऊंगा, वो ही आपको टिप्स दें। और एक्चुअल में कहते हैं ना, ये होता है कि एज अ स्टूडेंट एकलव्य का नाम जैसे दिया जाता है कि वाकई में अगर आप किसी को फॉलो इतना ज़्यादा करते हो तो आप उनको अगर उन्होंने कहा तो आपने उस चीज़ को कर लिया। तो round of applause for you Gaurav. अब भाई बात हुई है तो ज़रूर आपने गाने की बात की, आपने कहा कि भाई आप उस वक्त में और अब में फ़र्क बहुत ज़्यादा है आप में, तो भाई हम फ़र्क जो पूरे देहरादून को भी सुनाना चाहते हैं, सुनाना चाहते हैं कि गौरव कुछ और भी हमें गाकर सुनाए।
ठीक है, मैं थोड़ा सा अगर आप कहें तो मैं थोड़ा सेमी क्लासिकल।
बिल्कुल बिल्कुल।
पनि जग मग पनि जग मग म पनि प म ग म ग नी ग। याद तिहारी मोरा मन तड़पाए, सारी रहना नींद ना आए। याद तिहारी मोरा मन तड़पाए, सारी रहना नींद ना आए। बिरहा की मारी देखूँ राह तिहारी, दो नैनों के दीप जलाए। जलूं तेरे प्यार में, करूँ इंतजार तेरा, किसी से कहा जाए ना। सांवरे तोरे बिन जिया जाए।
क्या बात है, क्या बात है गौरव, it was mesmerising, मतलब that's the perfect word for you, because ये हम जानते हैं कि बैंडिट क्वीन फिल्म से ये गाना है और ये गाना इतना डिफिकल्ट है क्योंकि नुसरत फ़तेह अली खान साहब ने इस गा, इस गाने को गाया है, उनके अलावा कोई ये गाना नहीं गा सकता इतनी खूबसूरती से।
Thank you. हाँ हाँ।
और वाकई में, और मतलब आपको बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, आपके गुरु को भी, कि इतना ब्यूटीफुली आपने गाया और सोलफुली गाना बहुत बहुत ज़्यादा एक दिल को छू जाता है।
Thank you thank you so much.
तो दोस्तों, प्रोग्राम चल रहा है कैंपस ज़िंदगी और मैं हूँ आपकी अपनी आकृति। आज मेरे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में Gaurav Dhiman, जो कि भाई देहरादून के उभरते हुए गायक हैं और एक्स फैक्टर जैसे शोज में भी आप इन्हें देख चुके हैं। गौरव, हम बात कर रहे हैं आपके बारे में और आपने जैसे बताया एक्स फैक्टर में वो एक वाकई में एक एक्स फैक्टर रहा आपकी ज़िंदगी में भी, लेकिन आपने बताया कि उसके बाद आपने यूफोरिया के साथ, उनके बैंड के साथ और कई सारे सिंगर्स के साथ भी आपने परफॉर्म किया, तो वो कैसे हुआ and how was the experience?
हाँ। हाँ जी। Aakriti, X Factor के बाद एक कंपटीशन हुआ था उत्तराखंड रॉक स्टार करके, तो उसमें मैं जीता था, तो यूफोरिया के साथ परफॉर्म करने का मौका तो तब मिला।
Ji, okay,
उसके बाद छोटे छोटे बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स होते रहे, कुछ इवेंट कंपनीज थी जिनके साथ में मेरे कॉन्टैक्ट्स थे, तो उन्होंने अलग अलग आर्टिस्ट के लिए मुझे ओपनिंग देने के लिए बुलाया। अभी रिसेंटली मैंने नोएडा में ऋचा शर्मा और जसवीर जस्सी, ये लोगों के पहले परफॉर्म किया, उनके साथ भी परफॉर्म किया। तो ये कॉन्टैक्ट्स के थ्रू ही होता रहा है।
गौरव, ये एक्सपीरियंस कैसा था? इतने बड़े एक इतना बड़ा मंच आपको शेयर करना पड़ा उन लोगों के साथ, इतने बड़े दिग्गज लोगों के साथ, तो वो एक्सपीरियंस कैसा था और आपको क्या लगता है उन एक्सपीरियंसेस ने आपको कितना ज़्यादा आगे पुश किया है?
आकृति, मेरा ना बचपन से ही शौक था कि मैं दस लोगों के सामने बैठूं और वो लोग मेरी बात सुने, मेरा गाना सुने। तो ये शौक तो मेरा बचपन से ही था। तो कॉन्फिडेंस तो धीरे धीरे ही आता है। तो जैसे जैसे मैंने स्टेजेस फेस किए तो धीरे धीरे कॉन्फिडेंस बढ़ता रहा। फिर अभी वो स्टेज आती है कि मुझे अगर दस हज़ार ऑडियंस दिखती है तो मुझे जितनी ज़्यादा ऑडियंस होती है मुझे उतना ज़्यादा एक्साइटमेंट और उतना अच्छा लगता है, कॉन्फिडेंस भी उतना ही ज़्यादा होता है। तो ऑब्वियसली ये बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था उन लोगों के साथ में स्टेज शेयर करना, और ऑब्वियसली उन लोगों का इतना बड़ा नाम है तो बहुत सारी चीज़ें उनसे सीखने को मिलती हैं। तो
क्या बात है। और भाई आज जैसे गौरव ने शुरुआत में जिक्र किया कि उनका बचपन से शौक था कि उनको कई सारे लोग सुने, तो भाई मैं गौरव बता दूं अभी आपका शौक एक तरह से पूरा हो रहा है क्योंकि अभी देहरादून में बहुत सारे लोग अभी आपको सुन पा रहे हैं।
credit goes to you.
Exactly, लेकिन भाई credit goes to you too, क्योंकि आपकी इतनी खूबसूरत आवाज़ है, इंशाल्लाह इतना अच्छा आप कर रहे हैं और इंशाल्लाह आप और भी बहुत अच्छा करें, क्योंकि भाई हमें तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। कैंपस ज़िंदगी प्रोग्राम चल रहा है और मैं हूँ दोस्तों आपकी अपनी मसक्कली आकृति और आज मैं हूँ फिलहाल Gaurav Dhiman के साथ। गौरव, आज हम आपके बारे में बात कर रहे हैं और जैसे हमने हम ऑब्वियसली आपसे जान रहे हैं कि आप एक बहुत ही पेशेंस और सुलझे हुए इंसान हो। आपको अभी पता है कि मुझे क्या करना है, कितने टाइम में मुझे कहाँ जाना है, क्या करना है, कैसे कॉन्टैक्ट बनाने हैं। गौरव, फैमिली का बहुत बड़ा, आपने बीच में जिक्र किया था कि फैमिली का बहुत बड़ा हाथ रहता है, तो अब जब आप धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हो, जैसे आपने कहा कि कॉन्टैक्ट्स भी आप ले रहे हो और सिंगर्स के साथ भी परफॉर्म करने का आपको मौका मिल रहा है, तो ऐसे में पेरेंट्स का सपोर्ट कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है आपके लिए एंड फॉर that matter किसी के लिए भी जो भी आगे बढ़ रहा है लाइफ में, स्ट्रगल कर रहा है और आगे बढ़ना चाहता है, सपने पूरे करना चाहता है, फैमिली का कितना ज़्यादा सपोर्ट होना चाहिए या फिर ज़रूरी रहता है?
फैमिली का सपोर्ट सबसे ज़्यादा मायने रखता है ज़िंदगी में, क्योंकि वही लोग हैं जिन्होंने शुरुआत की, पाल पोस के बड़ा किया।
जी एग्जैक्टली
ऑब्वियसली हमारी भी जिम्मेदारियां बनती हैं उनके लिए कि हम कुछ करें।
जी।
तो लेकिन सबसे पहला जो इंसान को करना चाहिए वो यही होता है कि अपने दिल की सुने और उस पर डट जाए। जब आप डट जाते हो तो सारी दुनिया आपको सपोर्ट करती है। तो धीरे धीरे वो वक्त भी आया जब मेरी फैमिली ने मुझे सपोर्ट किया म्यूज़िक के लिए, तो अब वो लोग देखते हैं तो उनको बहुत खुशी भी होती है इस बात को लेके, तो और मुझे भी उनको खुश देख के कहीं ना कहीं बहुत खुशी होती है।
क्या बात है। और आपकी इस बात से मुझे ओम शांति ओम का वो शाहरुख खान साहब का डायलॉग याद आ गया कि अगर आप सच में कोई चीज़ चाहो, दिल से चाहो, तो पूरी कायनात साजिश करती है उस चीज़ को आपसे मिलाने में। तो भाई बिल्कुल गौरव के साथ भी यही साजिश हुई है, जब ऊपर वाले ने पूरी कोशिश की है, बिल्कुल तिगड़म मिला दी है और जो संगीत है जिसको पाना चाहते थे गौरव, बिल्कुल आज आप सुन ही पा रहे हैं कि उस संगीत को कितना हद तक पा पाए हैं गौरव। गौरव, गाने की बात हुई है क्योंकि आप इतना ज़्यादा म्यूजिक से एसोसिएटेड हैं, तो रियाज करना कितना इम्पोर्टेंट होता है या कितना वक्त आप रियाज कर पाते हो?
आकृति, रियाज करना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अ, किसी भी फील्ड में आप कर लीजिए, आप आरजे हैं तो आपके लिए इसके लिए भी अलग से मेहनत करनी पड़ती होगी।
बिल्कुल बिल्कुल
तो इंजीनियर्स को पढ़ना पड़ता है रात दिन, तो सिंगर्स को रात दिन रियाज करना पड़ता है।
जी,
इसके लिए मेरा कोई टाइम फिक्स नहीं होता, मेरे को जब टाइम मिलता है, दस मिनट, बीस मिनट, एक घंटा, दो घंटा, चार घंटा, मैं जब चाहता हूँ मैं रियाज़ करता हूँ, जब मेरा दिल होता है रियाज़ करता हूँ। और रियाज़ करने से आपकी आवाज़ में जो बनावट है, निखार आता है और सुरों का थोड़ा थोड़ा पक्का होना ऑब्वियसली वहीं से शुरू होता है।
निखार आता है जी। हम्म, क्या बात है, क्या बात है।
तो रियाज़ करना बहुत ज़रूरी है।
रियाज की आपने बात की है गौरव, तो क्यों ना कोई गज़ल हो जाए, क्यों ना भाई हमारा पूरा देहरादून भी सुने कि क्या आप अब हमें सुनाने वाले हैं।
ठीक है, मैं थोड़ा सा कोशिश करता हूँ एक गज़ल।
हाय मर जाएँगे हम तो लुट जाएँगे, ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद ना करो, आज जाने की जिद ना करो। यूं ही पहलू में बैठे रहो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, हाय मर जाएंगे हम तो लुट जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद ना करो। तुम ही सोचो जरा क्यों न रोके तुम्हें, जान जाती है जब उठ के जाते हो तुम, जान जाती है जब उठ के जाते हो तुम, तुमको अपनी कसम जाने जा, बात इतनी मेरी मान लो, आज जाने की जिद ना करो।
दोस्तों प्रोग्राम चल रहा है कैंपस जिंदगी, मैं हूं आकृति और कैंपस जिंदगी में आज हम बात कर रहे हैं Gaurav Dhiman से, उभरते हुए एक ऐसे म्यूजिक लवर आप कह सकते हैं, ऐसे सिंगर जो न सिर्फ एक बहुत अच्छे इंसान हैं बल्कि एक बहुत अच्छे स्टूडेंट भी होते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है, वो ये मानते हैं कि आपको कोई भी चीज़ सीखने के लिए किसी भी अपने टीचर को डेडिकेट करना, उनकी तरफ डेडिकेशन आपका होना बहुत ज़रूरी है। गौरव, साथ ही में आपको उत्तराखंड सुर रत्न से भी आपको सम्मानित किया गया, तो ये कैसे हुआ और कब हुआ और ये पूरा जो एक्सपीरियंस था वो कैसा था आपके?
एक कंपटीशन हुआ था स्टेट लेवल का जिसमें इंडियन क्लासिकल परफॉर्म करना था, तो ये हल्द्वानी में ऑर्गेनाइज़ किया गया था।
जी।
तो आ, बस वक्त के साथ मैंने किसी तरह से उसमें पार्टिसिपेट किया, हल्द्वानी गए हम लोग, मैंने राग मालकौंस गाया, तो पता नहीं मैं जीत गया, तो मुझे ये उत्तराखंड सुर रत्न टाइटल मिल गया।
क्या बात, क्या बात। और गौरव, मैं ये चीज़ ऑब्जर्व कर पा रही हूँ कि एक बेफिक्र और जो बेबाक जो आपका अंदाज है, ये आपको क्या लगता है कि कितना ज़्यादा ये पॉजिटिव रहता है आपके प्रोफेशन के लिए और आपकी लाइफ के लिए, या फिर कितना हद तक नेगेटिव रहता है?
ज़्यादातर तो पॉजिटिव ही हाँ बिल्कुल, नेगेटिव मुझे नहीं लगता अभी तक कहीं रहा।
पॉजिटिव रहता है। जी,
तो हाँ, तो बस यही धीरे धीरे कॉन्फिडेंस आता रहा, स्टेज फेस करके, लोगों से मिलके, आप जैसे लोगों से मिलके थोड़ा थोड़ा बोलना, कैसे बोला जाता है, सिंगर्स से मिला तो कैसे गाया जाता है, कैसे बैठा जाता है, तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो मिलके एक पैकेज तैयार करती हैं।
चलिए बहुत अच्छी बात है। जी।
तो उन्हीं चीज़ों पे मैं अभी भी काम कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा।
और गौरव, जैसे कि मैंने आपसे शेयर किया कि मैं बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व कर पा रही हूँ आप में कि आप एक लर्नर भी हैं, आप किसी से मिलते हैं, किसी से बात करते हैं, जैसे आपने खुद कहा कि आप किसी से बात करते हैं तो आप उनके बोलने के अंदाज़ को या फिर कोई गा रहा है तो उनके गाने के अंदाज़ को आप ऑब्जर्व करते हैं और उस चीज़ को अपने में लेने की कोशिश करते हैं। तो ये कितना ज़्यादा हेल्प करता है गौरव आपको एज अ सिंगर?
बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। मैं मेरे कुछ बहुत फेवरेट स्पीकर्स हैं जिनको मैं अ, सुनता हूँ, रिकॉर्ड कर लेता हूँ। बहुत बारी वो लाइव परफॉर्म कर रहे होते हैं या कहीं बोल रहे होते हैं। अ, मेरे गुरु उनमें से एक है, वो बोलते बहुत अच्छा है, गाते भी बहुत माशाअल्लाह कमाल का गाते हैं वो, तो वो बोलते भी बहुत अच्छा है और मैं हमेशा उनकी रिकॉर्डिंग करता हूँ और बार बार मैं उनकी रिकॉर्डिंग सुनता हूँ, सिर्फ बोलने की, गाना तो अलग रहा, मैं बोलने की उनकी बार बार सुनता हूँ। मैं आरजेस को बहुत सुनता हूँ और बस यही सब धीरे धीरे करके मुझे थोड़ा थोड़ा बोलना, मतलब मैं चाहता हूँ कि मैं बहुत अच्छा बोलूँ।
क्या बात है। लेकिन ये पता है बहुत इंपॉर्टेंट है गौरव कि आप मतलब इतना सी मुझे लगता है बहुत सारे लोग सीखना चाहते हैं लेकिन सीखना चाहना और सीख पाने में बहुत अंतर है।
हाँ।
सीखना चाहते हैं मतलब वो बैठते हैं और सोचते हैं कि भाई मैं सीखना चाहता हूँ, लेकिन एक स्टेप आगे बढ़ना और उस इंसान से मिलना, उनसे बात करना और उनसे पूछना और उनसे बिल्कुल जिस तरह से आप बेबाक अंदाज में आप कहते हैं कि नहीं मैं आपको सुनता हूँ और मैं आपको मैं आपको फॉलो भी करता हूँ।
हाँ बिल्कुल।
जैसे आपने कहा कि आपके गुरुजी का बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है आपकी लाइफ का, तो आप बहुत बेबाक अंदाज में उस चीज़ को अपने में लेते भी हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत अच्छी चीज़ है गौरव, क्योंकि ऐसी ये जो कला है ना, मुझे लगता है ये अपने आप में भी आपकी one of the most important qualities भी है, क्योंकि ये आपको एक न सिर्फ अच्छा इंसान बनाता है बल्कि ये आपको आज नहीं तो कल नहीं तो परसों सक्सेस जरूर देगा।
हाँ जी। हाँ ज़रूर। सक्सेस का तो मेरा मानना ये है कि अ, मैं कभी भी ये सोच के नहीं चला कि मैं प्लेबैक सिंगर बनूँगा या बहुत बड़ा नाम मेरा होगा। मेरी अ, शुरुआत से ही कोशिश ये रही कि मैं अच्छे से अच्छा गाऊं। अच्छा गाऊंगा तो ऑब्वियसली लोग अप्रिशिएट करेंगे, लोगों को पसंद आएगा, तो शायद कहीं ना कहीं नाम और काम और पैसा वो सारी चीज़ें तो आनी जानी होती है, वो तो मिल जाता है। लेकिन सीखना का शौक़ मुझे जो था वो बचपन से ही था, हमेशा से सीखता रहा, सीखने की कोशिश करता रहा। और सीखने के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो मुझे यही लगता है कि अ, पहले आप अपने दिल से पूछें कि आप क्या सीखना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं। तो जब आप उस फील्ड में उतरेंगे तो आपको हर जगह सीखने को मिलेगा। आपको अ, लोगों की बातों से, लोगों के चलने से, हवाओं से, हर जगह से आपको सीखने को मिलेगा।
एग्जैक्टली।
जब आप इंटरेस्ट अपना ढूंढ लेते हैं तो शायद वो चीज़ें पॉसिबल हो पाती हैं।
वाकई में ये बात यहाँ पर हम सीख रहे हैं गौरव आपसे कि किसी चीज़ से भी, अब अगर आप कोई भी मूवी देख रहे हैं, कोई भी गाना सुन रहे हैं या फिर किसी भी हॉबी में है या फिर कोई भी अपना प्रोफेशन बनाना चाहते हैं, तो उससे दिल लगाना बहुत बहुत ज़रूरी होता है, तभी आप इंजॉय कर सकते हैं, मज़े ले सकते हैं उस पर्टिकुलर काम के और आगे बढ़ सकते हैं।
हाँ एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल।
गौरव भाई, बातें हुई हैं यहाँ पर, तो क्यों ना अब एक कोई बढ़िया सा गाना हो जाए फिर से। भाई हम इंजॉय करना चाहते हैं आपकी आवाज़ को और पूरे देहरादून वासियों को सुनाना चाहते हैं गौरव की मेस्मराइजिंग वॉइस।
हम्म, छूटा तीर जो उसकी कमान से जा लागे जित लगना। चोरी लिखी है भाग में तेरे तो क्या सोना क्या जगना।
बहुत बहुत मेस्मराइजिंग आपकी वॉइस गौरव, और गाने का तरीका, और साथ ही में बहुत दिल से आप गाते हैं, I must say.
Thank you.
तो round of applause for Gaurav. और गौरव, आज हम आपके बारे में बात कर रहे हैं और आपकी जो मैजिकल वॉइस है उसे सुन पा रहे हैं और पूरे देहरादून को भी हम सुना रहे हैं। और गौरव, बीच में मैंने जिक्र किया था आपके गुरुजी का, और आ, मैं ये भी ऑब्जर्व कर रही हूँ कि आपका आपकी लाइफ में आपके गुरुजी का बहुत बड़ा, आज आप जो भी हैं और आप जिस तरह से जिस न, जिस नज़रिए से आप अपनी लाइफ देख रहे हैं, अपने करियर को देख रहे हैं, उन सभी चीज़ों में आपके गुरुजी का बहुत कंट्रीब्यूशन है।
बहुत बड़ा, हाँ बिल्कुल।
तो गुरुजी पंडित श्री सुचित नारंग जी कितना कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए और आपकी लाइफ के लिए?
जी। अ, बिल्कुल आकृति, आपने बहुत सही बात कही। मेरे गुरुजी का मेरी लाइफ में बहुत बड़ा ही रोल है। अ, मैंने अपने गुरुजी में ये पाया कि संगीत में गुरु होना एक अलग बात है, वो तो मेरे हैं, लेकिन ज़िंदगी को जीने का जो तरीक़ा है, जो उनको ज़िंदगी को देखने का जो नज़रिया है उनका, वो मुझे बड़ा प्रभावित करता रहा। तो मैंने हमेशा उनको पाया कि एक इंसान की ज़िंदगी में गुरु का होना बहुत ज़रूरी है, वो संगीत हो या कोई भी फील्ड हो। तो मैंने हमेशा उनको अपना गुरु माना, ज़िंदगी के हर फील्ड में, बोलना, चलना, उठना, बैठना, सोचना। तो मेरा यही मानना है कि मेरी ज़िंदगी में गुरुजी का बहुत बड़ा हाँ, योगदान है और मैं उनसे हमेशा सीखता हूँ, हमेशा वो मुझे कुछ ना कुछ सिखाते हैं। मैं उनके साथ घूमने जाता हूँ तो पता नहीं कितनी चीज़ें मैं सीख के आता हूँ।
क्या बात है, मतलब ये बहुत अच्छी बात आपने गौरव कही कि न सिर्फ आप उनसे म्यूज़िक सीख रहे हैं बल्कि आप उनसे ज़िंदगी के कई सारे फ़लसफ़े जो हैं वो सीख पाते हैं और उनसे सीख, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, जीना सीख रहे हैं आप अपने गुरुजी से।
एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं जीना सीख रहा हूँ उनसे। हाँ।
गौरव, आपके बारे में आज बात हो रही है, आपके करियर के बारे में बात हो रही है और साथ ही में आप म्यूज़िक टीचिंग भी आपने कई वक्त, बहुत अपना लाइफ का कई वक्त आपने म्यूज़िक सिखाने में भी आपने दिया है।
हाँ।
तो ये तो बात हुई, हमने थोड़ी देर पहले बात की थी गौरव की as a student, Gaurav as a teacher के बारे में भी हम जानना चाहेंगे।
हाँ। पता नहीं क्यों बचपन से मेरा बच्चों के साथ में बड़ा लगाव रहा। तो जब मैं छोटा था तो मैं घर में कहा करता था मुझे छोटे से बेबी चाहिए खूब सारे। पता नहीं ये कहाँ से आया मेरे दिमाग में, लेकिन मुझे बच्चों के साथ खेलना, बच्चों के साथ बातें करना, मस्ती मारना बहुत पसंद रहा है। तो किस्मत मुझे इधर ले आई। तो मैंने स्कूल्स में और बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स में, मैंने अपने घर पे भी कुछ बच्चों को सिखाता हूँ। तो एक ब्लाइंड स्कूल मैंने आपको पहले भी बताया था, एन आई वी एच, वहाँ पर मैं पिछले तकरीबन चार साल से बच्चों को गाना सिखा रहा हूँ।
जी।
तो बच्चों के साथ शायद मैं खुद बच्चों <laughs> जैसा हूँ तो इसलिए बच्चों के साथ घुल मिल जाता हूँ और वो लोग मुझे बहुत जल्दी फॉलो करने लगते हैं, बहुत प्यार करते हैं बच्चे मुझे, तो बच्चों के साथ बहुत मज़ा आता है और शायद वो मज़े मज़े बहुत अच्छी चीज़ें सीख भी लेते हैं।
क्या बात है। और एक तो चीज़ मैंने अपने लिए भी मैंने ये चीज़ सीखी गौरव अभी अभी तुमसे, तुमने कहा ना कि बहुत आपने आराम से कहा, आपने कहा कि आप बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं क्योंकि आप में भी कहीं ना कहीं बच्चा है। वही मैं सोचूं कि मुझे भी क्यों अच्छे लगते हैं <laughs> बच्चे और क्यों मैं घुल मिल जाती हूँ। प्रोग्राम चल रहा है दोस्तों कैंपस जिंदगी और बहुत सारी यहाँ पर मस्ती हो रही है। बात कर रहे हैं हम Gaurav Dhiman से, भाई उनके स्टूडेंट्स की बात हुई है और जिक्र किया गौरव ने कि वो एज अ टीचर कैसे हैं, और मुझे लगता है टीचर के बारे में बहुत अच्छी तरह से तो वो स्टूडेंट ही बता सकते हैं। तो सुनते हैं कि गौरव के स्टूडेंट ने उनके बारे में क्या कहा।
सर बहुत अच्छा गाते हैं। उनकी बहुत अच्छी आवाज़ है। वो बहुत अच्छे से सिखाते हैं। He is just amazing.
Sir बहुत अच्छा गाते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है उनका गाना।
Our sir is an inspiration for us. He is a perfect example of how to stay positive in stressful situation. He taught us rhythm. He gave us confidence. He always encourages us. He never been a strict teacher. He taught us that how to be a member of a group. He taught us that hard work paid off when you practice. And the best thing that our sir always says that not just listen the music, but experience it. And I am proud to be his student.
Welcome back दोस्तों, आप सुन रहे हैं रेडियो जिंदगी 90.8 एफएम, देहरादून का अपना रेडियो स्टेशन। मैं हूं आपकी अपनी मसक्कली आकृति और आज कैंपस जिंदगी में बहुत सारी मस्ती हो रही है। म्यूजिकल बिल्कुल नाइट यहाँ पर चल रही है, म्यूजिकल इवनिंग यहाँ चल रही है और बातें शातें भी हो रही हैं। आज मेरे साथ हैं Gaurav Dhiman और गौरव के बारे में बात कर रहे हैं और गौरव के स्टूडेंट से हमने सुना उनके बारे में, उनकी खास क्वालिटी के बारे में भी हमने जाना। गौरव, यहाँ पर बातें हुई हैं, ठीक है, तो अब आप जानते हैं मेरा इशारा आप बिल्कुल <laughs> समझ रहे हैं, तो क्यों ना कोई पुराना गाना कुछ हो जाए, क्योंकि अभी तक आप हमें अलग-अलग जॉनर के गाने सुना रहे हैं। आपने हमें कवाली सुनाया, आपने हमें फिल्मी गाना सुनाया, आपने हमें गजल सुनाई, आपने हमें क्लासिकल बेस्ड सॉन्ग सुनाया, क्यों ना अब कोई पुराना गीत हो जाए।
मैं कोशिश करता हूँ।
गौरव ना नहीं कहते किसी भी चीज के लिए। <laughs>
हम्म, हमको मिली है आज ये घड़ियाँ नसीब से, जी भर के देख लीजिए हमको करीब से, फिर आपके नसीब में ये रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले के फिर ये हँसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले फिर से।
क्या बात है। और I am sure मेरी तरह बहुत सारे लोग होंगे फिलहाल जो हमें सुन रहे होंगे, वो किसी और ही दुनिया में चले गए होंगे, क्योंकि मुझे बिल्कुल पता नहीं चला कि मैं कहाँ से, जो मेरा दिमाग है वो कहाँ से कहाँ चला गया। भाई आपकी आवाज़ का जादू है। और गौरव, साथ ही में आपने बताया कि जैसे आपकी, मुझे लगता है एक पूरी एक हर इंसान की जो लाइफ होती है वो एक फिल्म की तरह होती है, उसमें बहुत अलग अलग कैरेक्टर्स होते हैं।
हाँ।
क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा फिल्मी हूँ तो मैं इसी तरह से सोचती हूँ। आपकी लाइफ में बहुत सारे, जैसे आपके गुरुजी हैं, आपके स्टूडेंट्स हैं, आपके टीचर्स हैं, आपके वेल विशर्स हैं, आपके पेरेंट्स हैं, उनका बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन होता है। तो गौरव, साथ ही मैं जानना चाहेंगे कि जो हर एक इंसान की अपनी कोई कहानी ज़रूर होती है और उस कहानी के पीछे भी एक कहानी होती है, तो उस कहानी के पीछे वाली कहानी को हम जानना चाहते हैं जो गौरव एक्चुअल में है।
हाँ।
एक होता है जो गौरव सबके यस यस हाँ सबके सामने, लेकिन जो इस कहानी के पीछे वाली कहानी हम जानना चाहते हैं गौरव।
ऑन the stage सबके सामने। हाँ। अ, आकृति ऐसा था कि मैंने आपको बताया बचपन से ही मुझे संगीत का शौक़ रहा। तो क्लास टेन के बाद से ही मैंने डिसाइड कर लिया था कि मैं म्यूज़िक में ही जाऊंगा। तो फिर अ, मैंने घर में जब बात की कि मुझे संगीत सीखना है तो उन लोगों को अच्छा लगता था, लेकिन थोड़ा फिनेंशियली हम लोग उन दिनों अच्छे नहीं हुआ करते थे। तो पापा ने बोला कि भाई आप संगीत सीख लेना, पहले कुछ कर लो, अच्छे से पढ़ाई कर लो, कुछ बन जाओ, जब पैसा कमाओगे तो कुछ भी करना कौन रोकता है। तो लेकिन मुझे ये जवाब उनका अ, मतलब मुझे सेटिस्फाई नहीं कर पाया। मुझे लगा कि तब तक तो मैं बहुत लेट हो जाऊंगा। तो मैंने डिसाइड किया मैं जॉब करूंगा और संगीत सीखूंगा। मैंने क्लास टेन के बाद से जॉब करना शुरू किया। पहले एक मेडिकल स्टोर में काम किया, वहाँ मज़ा नहीं आया। फिर एक दवाई बनाने की एक फैक्ट्री थी, वहाँ पर मैंने पैकिंग की, वहाँ भी मज़ा नहीं आया। तो फिर मैंने सोचा कि कहीं ऐसे इंस्टीट्यूट या किसी एक ऐसी जगह पर जहाँ थोड़ा पढ़ने लिखने वाले लोग रहते हैं। तो फिर एक इंस्टीट्यूट की मैंने मार्केटिंग करनी शुरू की।
वहाँ पर कोर्सेज होते थे तो वो कोर्सेज मुझे ऑफ़र करने होते थे लोगों को। वो मार्केटिंग करते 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 फिर मेरा जॉब मैंने स्विच किया तो H C L info systems के अपने इंस्टीट्यूट्स थे, उनकी मार्केटिंग के लिए मैंने अप्लाई किया तो वहाँ पर भी मेरा एज अ मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव हो गया था सिलेक्शन। तो वहाँ जॉब करते करते मैंने देखा कि वो लोग सिखाते भी हैं, कोर्सेज कराते हैं, जैसा मैंने आपको बताया था डिप्लोमा किया।
जी।
तो वहाँ जॉब करते करते मुझे लगा कि मुझे ये डिप्लोमा कर लेना चाहिए क्योंकि ये मार्केटिंग वाली जॉब अच्छी नहीं है।
हम्म।
मैं बहुत परेशान था, मैंने संगीत सीखने के लिए जॉब ज्वाइन की, लेकिन मार्केटिंग करते करते इतना वक्त ही नहीं मिला कि मैं संगीत सीख सकूँ और मेरे दो तीन साल इसी में निकल गए।
जी।
तो फिर मैंने सोचा कि एच सी एल में कोर्स मतलब मार्केटिंग के साथ साथ मैं कोर्स भी कर लेता हूँ जो वो पढ़ाते हैं। तो वो करना शुरू किया तो लगभग दो साल मैंने वो कोर्स किया और दो साल में मैंने चार साल का कोर्स कर दिया।
जी। क्या बात है भाई।
<laughs> मेरा दो साल का कोर्स था तो वो मैंने छः आठ महीने में निपटाया। उसके बाद जो दूसरे साल का कोर्स था वो भी ऐसे करते करते बहुत सारी चीज़ें मैंने बहुत जल्दी जल्दी सीखी और उसी के बिहाफ में मेरा फिर आईआईटी रुड़की में सिलेक्शन हुआ। लेकिन तब भी मैं संगीत नहीं सीख पाया क्योंकि जॉब करते करते संगीत सीख पाना बड़ा मुश्किल था, टाइम ही नहीं मिलता था। तो धीरे धीरे वक्त गुजरता रहा। फिर एक्स फैक्टर, मैंने बताया था ना कि टर्निंग पॉइंट था, तो एक्स फैक्टर के ऑडिशंस हुए, मैंने ऑडिशन में पार्टिसिपेट किया, सिलेक्शन हुआ।
जी। जी।
तब मेरे को एक राह मिली है कि अब मुझे संगीत में किस तरह से जाना है। और मैंने जॉब छोड़ी और मैंने सीधा इधर आ गया, देहरादून शिफ्ट हो गया। मेरे गुरुजी से मेरे एक फ्रेंड ने मिलवाया मुझे, तो यहाँ मैंने मैंने सीखना शुरू किया। स्टार्टिंग में मैंने कंप्यूटर्स में ही जॉब की, फिर धीरे धीरे स्विच करते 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 फुल टाइम म्यूज़िक में आ गया। तो यही थोड़ा सा सबकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ होता है, थोड़ा थोड़ा स्ट्रगल तो करना पड़ता है, और जब तक स्ट्रगल ना करो तो जो मिलना होता है उसका मज़ा भी नहीं आता।
क्या बात। बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत सही बात आपने कही गौरव कि वाकई में उस चीज़ का मज़ा नहीं आता। और इतना स्ट्रगल जैसे आपने बताया कि आपने अपने अलग अलग तरह के आपने एक्सपेरिमेंट्स भी किए कि यहाँ जॉब करके देखा नहीं, आपको नहीं जमा, और कहीं और जॉब किया वहाँ पर भी आपको सही नहीं लगा, फिर कहीं और, तो मतलब एक्सपेरिमेंट्स टोटली आप शुरुआत से ही, बचपन के वक्त से ही आप एक्सपेरिमेंट्स बहुत करते हैं।
हाँ, मैं एक्सपेरिमेंट्स करता रहता हूँ। मैं अपनी सिंगिंग में भी एक्सपेरिमेंट्स करता हूँ, बोलने में, मतलब हर चीज़ में एक्सपेरिमेंट्स होने चाहिए। आपको बहुत कुछ नया सीखने को है, पता नहीं कितनी बड़ी दुनिया है, क्या क्या सीखने को मिल सकता है। तो ये वाली अप्रोच मेरी रहती है।
क्या बात है। साथ ही में गौरव, जैसे हम मैंने शुरुआत में आपसे बात की थी, आप बता रहे थे कि म्यूज़िक में स्ट्रगलिंग एक जो एक वक्त होता है वो बहुत लंबा होता है और स्ट्रगल आपको बहुत ज़्यादा करना होता है। तो ऐसे में कई बार सोसाइटी हमको या फिर आ, हमारे दोस्त या हमारे वेल विशर्स भी हमको सपोर्ट नहीं कर पाते। मतलब पेरेंट्स तो देखिए वो तो आपको हमेशा सपोर्ट करेंगे, वो तो मतलब at the end of the कहते ना डे वो आपको प्यार करते हैं बहुत ज़्यादा, उनसे ज़्यादा आपको कोई प्यार नहीं कर सकता इस दुनिया में, उनसे ज़्यादा उनका आपको कोई सपोर्ट भी नहीं कर सकता।
हाँ, एग्जैक्टली।
लेकिन स्टिल जो आप किसी के पास जाते हैं, किसी से मिलते हैं, तो वो पूछते हैं कि आप क्या करते हो, तो आप बताते हैं कि भाई आप म्यूजिक में कर रहे हो, नहीं ठीक है वो तो ठीक है, करते क्या हो आप?
कर, करते क्या हो एग्जैक्टली।
तो ये जो है मैं अक्सर ये बात बोलती हूँ, जितने भी जो मेरे फ्रेंड्स हैं वो साथ ही में हम कैंपस ज़िंदगी में जिनके साथ हम जुड़ते हैं, वो अक्सर ये बात जो आपने कही कि वो हमेशा ये कहते हैं कि हमसे हमेशा पूछा जाता है कि आप करते क्या हो, मतलब म्यूजिक टीचर है ठीक है, आप गाते हो ठीक है, लेकिन करते क्या हो। तो ये जो है गौरव, तुमको कितना फेस करना पड़ा और इससे क्या नेगेटिविटी आई तुम्हारे दिल में, या वो जो बेबाक अंदाज है वो थोड़ा सा कम हुआ?
आ, ये तो अक्सर फेस करने को मिलता है, अभी भी मिलता है। पहले बहुत ज़्यादा मिलता था, अब इतना नहीं मिलता। तो लेकिन मैंने कभी भी इसको नेगेटिवली नहीं लिया। मुझे लोग कहते थे भाई क्या करते हो, खर्चा चल जाता है संगीत से, तो मैं एक कान से सुनता था, दूसरे से निकाल देता था। मुझे पता है मैं जो हूँ, मैं जो कर सकता हूँ, मुझे पता है मैं कर रहा हूँ और अच्छे से करूँगा और सबको जवाब मेरे करने से मिल जाएगा। तो मैंने इस बारे में कभी ज़्यादा नहीं सोचा, अपना जो करना था मैं करता रहा और कभी मेरे को नेगेटिव इस चीज़ से फील नहीं हुआ।
पता है गौरव, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा कॉम्बिनेशन है आपका कि बिल्कुल भी बेसब्रे नहीं है, बेबाक है, लेकिन आप में पेशेंस बहुत है। तो ये जो पूरा पैकेज है ये बड़ा इंटरेस्टिंग है गौरव। I must say गाने के अलावा अगर आप में कोई और एक खास बात है तो वो ये कॉम्बिनेशन का है, जैसे मैंने शुरुआत में भी कहा था कि यंगस्टर्स में पेशेंस होना और सब्र रहना और स्टिल मतलब अपने दिल की सुनना, ये जो पूरा पैकेज है this is very very rare. भाई बातें हुई हैं गौरव, तो कुछ क्यों ना आप हमें सुनाएं कुछ और।
अ, एक सॉन्ग है अरिजीत सिंह ने इसको गाया है, तेरा चेहरा, तो मुझे बहुत पसंद है, तो मैं कोशिश करता हूँ।
मुझे भी ये बहुत पसंद है।
<laughs> ठीक है, मैं थोड़ा सा कोशिश करता हूँ।
मैं रात दिन ये दुआ करूँ, तेरे लिए मैं जीऊँ मरूं, चारों पहर तुझे देखा करूँ, मेरा जहाँ ये तुझ पे फना करूँ, जिक्र तुम्हारा जब जब होता है, देखो ना होठों पे तेरा एहसास रह जाता है, मेरी बेचैनियों को सब्र मिल जाए, तेरा चेहरा जब नजर आए, तेरा चेहरा जब नजर आए,
क्या बात है, क्या बात है गौरव, it was again, मतलब I am sure ये बात मैं बहुत बोल रही हूँ और I am sure आप भी बहुत सुनते भी होंगे कि गौरव क्या गाते हो आप, बहुत सुनने को मिलता है ना ये।
<laughs> आ, मिलता है, बहुत मिलता है। Thank you.
क्या बात है, क्या बात है गौरव, आपने इतना कुछ बताया आपकी लाइफ के बारे में और आपने बताया कि स्ट्रगल करते रहना होता है हर इंसान को, और मैं जानना चाहूँगी आपके फ्यूचर प्लान्स के बारे में गौरव, हम कब आपको बड़े पर्दे पर देख पाएंगे, सुन पाएंगे, या क्या प्लान्स हैं आपके इस फील्ड में, म्यूजिक में आगे बढ़ने के लिए?
आकृति, वैसे मैं ये तो नहीं कह सकता कि आप मुझे कब बड़े पर्दे पर देख पाएंगे, क्योंकि it's all about destiny and luck, you know. तो लेकिन मेरे कुछ प्लान्स ज़रूर हैं। अभी मेरी मास्टर्स हो जाए तो मैं प्लान कर रहा हूँ कि मास्टर्स के बाद मैं मुंबई शिफ्ट हो जाऊँगा, थोड़ा स्ट्रगल करूँगा और लोगों से मिलूँगा, तो शायद कुछ मेरे लिए निकल आए। तो शायद वो जो लोग मुझे चाहते हैं, कुछ लोग चाहते हैं कि मैं उनको टीवी पे या बड़े पर्दे पर दिखूं, तो शायद वो भी कहीं ना कहीं सच हो जाएगा। लेकिन मेरे प्लान्स कुछ इसी तरह से हैं। मैं अपने गाने बना रहा हूँ अभी। अभी आपने सुना था फ़कीरा, तो फ़कीरा मैंने बनाया और उसके बाद भी खूब सारे सॉन्ग्स मैं बना रहा हूँ एक के बाद एक।
जी जी।
अभी प्रोबेबली अप्रैल में मेरा एक और सॉन्ग लॉन्च होने वाला है, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको भी पसंद आएगा, सबको पसंद।
गौरव, आपने जिक्र किया और हमने अपने दोस्तों को भी बताया शुरुआत में कि फ़कीरा ये सॉन्ग आपने लॉन्च किया, इसका विजुअल भी हम बिल्कुल देख पा रहे हैं यूट्यूब पर और फेसबुक पर। फ़कीरा कैसे आपको, कैसे मतलब how it happened, फ़कीरा कैसे हुआ और कैसे मतलब और ज़्यादा आप क्या लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं और एल्बम्स को बनाने में आने वाले वक्त में?
आकृति, मैं बचपन से ही बहुत ज़्यादा सोशल और बहुत ज़्यादा अब्जॉर्व करता था सोसाइटी को, लोगों को, कि लोग क्या करते हैं, कैसे करते हैं और क्यों करते हैं। तो मैं बहुत लंबे टाइम से ये नोटिस करता आ रहा था कि लोग अ, अनजाने में ही कुछ ना कुछ गलत करते हैं। कुछ लोग जानबूझ के भी करते हैं, कुछ लोग अच्छा करते हैं, बहुत अच्छा भी करते हैं। तो मेरे दिमाग में हमेशा ये चलता था कि यार लोग गलत क्यों करते हैं। मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप किसी को गोली मारोगे या गला काट दोगे तभी गलत होगा। छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, लोग कुछ ना कुछ गलत करते रहते हैं।
पूरा कर देते हैं किसी के साथ।
एग्जैक्टली, अनजाने में लोगों को दुख पहुंचाते रहते हैं। तो मेरे दिमाग में यही रहता था कि यार बुरा करने में मज़ा नहीं है, अच्छा नहीं है। मतलब मुझे पर्सनली बुरा फील होता था कि कोई दुखी हो रहा है या कोई भी बात इस तरह की सोसाइटी में हो रही है, तो मुझे अच्छा नहीं लगता था। हमेशा मेरे दिमाग में चलता रहता था कि यार कुछ अच्छा करो, ये सब छोड़ दो, कुछ अच्छा बनो, ऐसे बनो जैसे फ़कीर होते हैं ना, जो अपनी दुनिया में मस्त रहते हैं, किसी को उनसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, वो किसी को दुख नहीं पहुंचाते, वो जैसे भी रहते हैं अपने लिए रहते हैं, अच्छे से रहते हैं। जब आप अपने को खुश करना जानते हो, जब सबको अपने जैसा फील करने लगते हो कि अगर मैं दुखी हो रहा हूँ तो दूसरा भी दुखी हो सकता है, तो आपके दिमाग में ये वाली सोच ज़रूर आती है कि आप किसी को दुख ना पहुँचाएं। इसी तरह से मैं इसी बारे में सोच रहा था, तो मेरे दिमाग में सडनली आया कि यार सब कुछ छोड़ के पंजा फ़कीरा। तो बस ये लाइन मैंने नोट कर ली और मैं रुड़की से जब मैं देहरादून आ रहा था तो रास्ते रास्ते में मैंने पूरा गाना लिख दिया और उस गाने को मैंने कंपोज़ करने में बहुत टाइम लगाया क्योंकि मैं चाहता था कि थोड़ा इस टाइप का गाना हो जो यंगस्टर्स को भी पसंद आए और इसमें मैं अपनी बात भी अच्छे से कन्वे कर पाऊँ। तो इस तरह से करके मेरी सोच इसमें आपको थोड़ी थोड़ी हाँ सुनने को मिल सकती है, देखने को मिल सकती है। तो यही सारी कहानी थी फ़कीरा के पीछे।
गौरव, मैं पूछना चाहूँगी, जैसे आपने अभी कहा कि फ़कीरा को बनाने के पीछे आपका ये मकसद भी था कि यंगस्टर्स अपनी आप अपनी बात यंगस्टर्स तक पहुंचा पाओ।
हाँ एग्जैक्टली।
यंगस्टर्स से आपको कैसा रिस्पॉन्स मिला फ़कीरा के लिए, ये हम जानना चाहते
uh, मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। I must say बहुत ज़्यादा लोगों तक तो नहीं पहुंचा क्योंकि मेरा गाना पहला गाना था और मैंने बहुत ज़्यादा इस तरह का प्रमोशन के लिए काम नहीं किया था पहले कभी। तो लेकिन जितने लोगों तक फ़कीरा पहुंचा, मुझे लोगों ने पर्सनली फ़ोन करके, मैसेज करके, फेसबुक में मेरे पेज पे और इधर फ़ोन पे भी मुझे बहुत सारे मैसेजेस आए कि आपने बहुत अच्छे लिरिक्स लिखे हैं, आपने बहुत अच्छा गाया है, बहुत अच्छा कंपोज़ किया है और एक बहुत अच्छा मुद्दा आपने गाने में उठाया। तो मेरी आगे भी कोशिश है कि मैं कुछ इस तरह के गाने बनाऊं जो लोगों को एक अच्छी राह दे सके। आकृति, मेरा ये मानना है कि आजकल बहुत सारी चीज़ें ऐसी बन रही है जिनको लोग फॉलो करते हैं, बच्चे खासकर। तो बॉलीवुड में भी और इधर उधर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी बन रही हैं जो कि मतलब इंटेंशनली कोई किसी को मिसगाइड नहीं करना चाहता, लेकिन बच्चों तक अच्छी चीज़ें कम पहुंच पाती हैं और जो इस तरह की चीज़ें होती हैं जो थोड़ा सा मिसगाइड कर दें, अनजाने में ही सही, लेकिन वो सारी चीज़ें बच्चों तक ज़्यादा पहुंचती हैं। तो मेरी कोशिश यही थी कि मैं कुछ ऐसी चीज़ बनाऊं जो लोगों को पसंद भी आए और एक अच्छी चीज़ उन तक पहुंचे। तो यही सब मैं कोशिश में हूँ।
क्या बात है। और ये बताओ गौरव, आपने बीच में आपने जिक्र किया था कि आपकी आने वाली जो सॉन्ग्स हैं, आने वाले एल्बम्स हैं, वो भी आने वाले हैं, तो उन्हें हम कब सुन पाएंगे, उन्हें कब देख पाएंगे, ये हमें बताओ।
अब मेरा एक सॉन्ग तो अभी इसी महीने कोशिश है मेरी कि मैं अप्रैल में आप लोगों तक गाना पहुंचा दूं और इसके बाद एक एक करके मेरे सॉन्ग्स आते रहेंगे, तो आप मेरे साथ जुड़े रहिएगा फेसबुक में। और <laughs>
बात है। तो बहुत बहुत मज़ा आया गौरव आपसे बात करके, और इंशाअल्लाह आपको हम बहुत बहुत आगे बढ़ते हुए देखें, ग्रो करते हुए देखें, क्योंकि आप इतने ग्राउंडेड हैं, आपके स्टूडेंट्स, आपके टीचर्स और आपके पेरेंट्स, आपके वेल विशर्स आपके साथ हैं, आपको इतना सपोर्ट किए हुए हैं, तो जाहिर है कि आप बहुत बहुत आगे जाएंगे और हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं। लेकिन गौरव, आप उनको क्या मैसेज देना चाहोगे यंगस्टर्स को जो आप आपको अभी सुन रहे हैं, आपकी तरह उनका भी पहले बचपन से शौक था आ, कुछ गाना गुनगुनाना और किस तरह से वो एक सिंगर बन सकते हैं, किस तरह से वो आगे बढ़ सकते हैं।
जिन लोगों का गाना शौक़ है, मैं उन लोगों को तो यही मैसेज देना चाहूँगा कि अच्छे से सीखिए, क्योंकि अ, सीखने के बाद आपके अंदर वो क्वालिटी आ जाती है और जो अ, किसी भी चीज़ की जो सत्यता है, मतलब जो प्योरिटी है, वो आपको एक अच्छे गुरु से सीखने के बाद ही पता चल सकती है और प्योरिटी ही टिकती भी है। तो अच्छे से आप चीज़ों को सीखिए, ऑब्ज़र्व कीजिए, लोगों तक आपकी बात ज़रूर पहुंचेगी। और page Facebook dot com slash Gaurav Dhiman music, तो मेरा एक पेज आपको मिल जाएगा, उसको लाइक कीजिए और मेरे अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। Thank you so much.
क्या बात है, thank you very much Gaurav, बहुत मज़ा आया आपसे बात करके और बहुत सारी पॉजिटिविटी हमें मिली है, मुझ तक पहुंची है और हमारे सुनने वालों तक पहुंची है। Thank you very much Gaurav हमसे बात करने।
Thank you so much Aakriti, thank you so much.
भाई आज हमने बात की Gaurav Dhiman से, उनके म्यूजिकल करियर के बारे में हमने जाना, कैसे वो आ, सोचते हैं अपने म्यूज़िक के प्रति, कितना ज़्यादा डेडिकेटेड है अपने लिए, अपने शौक़ के लिए, अपने पैशन के लिए, अपने टीचर्स के लिए और अपने वेल विशर्स के लिए। भाई जाते जाते फ़कीरा गाना बिल्कुल आपको सुनाने वाले, इंजॉय कीजिए इस गाने को जिसे गाया है none other than Gaurav Dhiman ने और जिसे लिखा भी गौरव ने ही है। तो एंजॉय करते हैं इस गाने को। मुझे यानी आकृति को दीजिए इजाज़त, किसी और रहगुजर पर आपसे ज़रूर मुलाकात होगी। आप ज़रूर अपनी फीडबैक हम तक पहुंचा सकते हैं। आपको फेसबुक पे जाना है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है आरजे मसक्कली आकृति, आपको वहाँ मेरा पेज नजर आ जाएगा। लाइक का बटन दबा दीजिए या फिर आप कोई फीडबैक देना चाहते हैं, कोई सजेशंस देना चाहते हैं तो बिल्कुल दे सकते हैं। और कोई उभरता हुआ कलाकार या फिर कोई उभरता हुआ यंगस्टर्स, आप किसी यंगस्टर को आप जानते हैं तो उनके बारे में भी आप हमें बता सकते हैं, उनका प्रोफाइल हमें भेज सकते हैं और हम उन्हें ज़रूर कंसिडर करेंगे कैंपस ज़िंदगी के लिए। दोस्तों आज के लिए इतना ही और ये फलसफा आज हमने सीखा गौरव से कि दिल की सुनना बहुत ज़रूरी है। दिल की आप सुनेंगे तभी आप दिल के उस रास्ते पर चल पाएंगे। मुश्किल ज़रूर मिलेगी आपको और मुश्किलातों का सामना ज़रूर करना पड़ेगा, लेकिन भाई सफलता की गारंटी है और उससे भी ज़्यादा गारंटी है खुश रहने की। तो इसी विचार के साथ मुझे यानी आकृति को दीजिए इजाज़त। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद।
आंखें अपनी बंद करके तू याद कर, तू याद कर, वो जुल्म तेरे जुर्म तेरे, तू याद कर, तू याद कर। आँखें अपनी बंद करके तू याद कर, तू याद कर, वो जुल्म तेरे जुर्म तेरे, तू याद कर, तू याद कर। कितनों को तूने सताया, खून खाम खा बहाया, दर्द का ये लाल साया तुझसे कह रहा। कितनों को तूने सताया, खून खाम खा बहाया, दर्द का ये लाल साया तुझसे कह रहा। बन जा फकीरा, बन जा फकीरा, बन जा फकीरा।